देखे हम PMR विभाग में पिछले कई दिनों से इसके मांग थी कि एक इंस्टुमेंट होता फूट प्रेसर एनलाइजर उसे डियापटिज की इतने मरी होते हैं उनमें जो अपना पैर होता है उसमें प्रेसर पूइंट होते हैं कि अलसर बनने के कहा कहा चांसर होते हैं जवाला लेरो अस्पताल में मदू में रोगियों को जांच में विशेश मदद मिल सके इसके लिए आज PMR डिपार्टमेंट में फूट प्रेशर एनलाइजर का शुबारम किया गया करीब 7 लाग रुपे की लागत से खरीदी गई मशीन से अनेक रोगी लाभनवित होंगे मेडिकल कॉलेज के प्राचारे डॉक्टर वीर बाद्दूर सिंग ने जानकारी देते हो बताये कि लंबे समय से बेबाग द्वारा इस मशीन की मांग की जा रही थी तक हम पीमर वी भाग में पिछले कई दिनों से इसके मांग थी कि एक इस्ट्रूमेट था फुट प्रेसर एनलाइजर उसे डापरियर्टिज के इतने मरी होते हैं, उनमें जो अपना पैर होता है उसमें प्रेसर पोइंच होते हैं कि अलसर बनने के कहा कहाँ चांसर होते हैं पर को पता है कि डापटीज रहती है लोंग ट्रॉम डाप फूट अल्चर बहुत कोमन होते हैं उसकी कॉम्प्लिकेस्टन ही होती है कि यह कई बार प्यांगली काटनी पड़ती है करना पड़ता है कि इन सब का प्रिवेंशन करने के लिए ये मशीन की विभाग के दोरा मांग की गई थी और हमने इनको ये मशीन दिलाई है इस मरीज से शहर में और शहर के आसपा जितने वी डावडिज के मरीज है उनके फूट प्रेसर उनका देखके उनके ये निधारन किया जाएगा कि इससे उनके अलसर होने के चांशेज कितने हैं और उनना अलसर को कैसे बचा जा सकता है मैं विभाग के हमारे डॉक्टर सौनी हैं इनको ये कहूंगा कि आने वाले समय में रेगूलरी लोगों की जांस करें और जांस करके इस चीज़ से लोगों निचाज देए नेरे बाग एक दो जगए है बाकि यह मसीन है नहीं हमने इनको दिलाई है कि यह हमारा जो पीएमार विभाग है अब था नमसी के अनुशार किसी बी मेडिकल कोलेज में पीएमार विभाग का होना वुश्च्छ है हमारे यहां दो असिस्टेंट प्रोफिसर है एसार की पोस्ट इमारे सेंक्चन है और एक असोसेट प्रोफिसर है हम यह उमीद करते हैं कि आने वाले नेक्स्ट टियर में इनके यहां भी MD PMR शुरू करा देंगे यह हमारे सभी कि इच्छा है क्योंकि यही ऐसा विभाग बजगा जिसमें हमां अमडी ने करा पाएं बागे लगबग सभी विभाग में हमने अमडी करवा दिए हमार विभाग में यह फुट प्रेशर अनालाइस सिस्टम आया है इस मशीन के द्वारा हम मरीजों का फुट का प्रेशर मेजर करेंगे और इस्पेशली इस फुट प्रेशर का मेजरमेंट का इंपॉर्टेंस उन लोगों में होता है जिनके फुट में संसेशन नहीं होती है जैसे आपको सभी को मालूम है कि डियाबिटीज हमारे भारत में और पूरे विश्व में बहुत ही कॉमन हो चुका है तो डियाबिटीज में नसे खराब हो जाती है पूरे बॉड़ी की, इस्पेशली पैरों की नसे खराब होने के करण वहां के soul की sensation खतम हो जाती है तो जब patient को sensation खतम हो जाती है तो उसे मालूम नहीं चलता कि उसके पैर में कब काटा चुप गया है या फिर उसके पैर में कब घाव होने वाला है तो इस condition में हम उस high pressure area को हम पहले ही measure करेंगे और उसके इसाब से उनके foot को शूग modification करके उनको offload करेंगे तापकि जो diabetes और उसके कारण होने वाली जो complications होती है जैसे घाव हो जाता है नासूर हो जाता है और उसके बाद पैर कटाने के तब की नौबत आती है तो मरीज को अपने पैर से हाथ नहीं दोना पड़ेगा और इस machine के दोरा हम disability जो कि विकलांगता है क्योंकि diabetes के करण अगर foot कटेगा तो विकलांग होगा मरीज तो इस विकलांगता को भी हम बचाएंगे इसके अलावा वो patient जिनके अंदर पैर का दर्द होता है जैसे AD का दर्द और पंजे का दर्द उन वो वाले मरीज भी इसमें बहुत फायदा करेंगे और जिन patient में balance की problem होते है balance disorder होते हैं, attacks होते हैं जो अपने body को balance नहीं कर पाते तो वो मरीज भी उनमें हम देखेंगे कि उनकी body का movement किस तरफ जा रहा है किस तरफ उनका स्वे, postural स्वे हो रहा है तो फिर उसके बाद इस machine में कुछ games भी हैं जिसके द्वारा, rehabilitation games हैं जिसके द्वारा patient अपना balance improve करेगा और उससे इसके attacks and balance disorder में काफी मदत मिलेगी राजस्तान का एक मात्र ऐसा माट जो life cancer लेकर आया है आपके लिए नंबर बन चक्की से पिसे शुद्ध मसाले और सभी तरह के अनाच अपनी आँखों के सामने पिस्वाए रसोई से संबंदिक कोई भी मसाला या अनाच 100% शुद्ध कच्ची घानी तेल रसोई से जुड़ा हर तरह का सामान उपलब्द साधी 2,000 रुपे के खरिदारी पर फ्री हूम डिलिवरी तो चले आईए नेहा फ्रेश मार्ट मोती भिहार कॉलनी महादेव मार्बल के पीछे बांडी नदी पुलिया रामनगर कुषकर रोड अच्छमेर 9929090152 डॉक्टर शालिनी मल्टिकेर अवरवेट क्लिनिक पंचिकर्म वितकर्ण अगनीकर्म और मर्व चिकिस्सा से पुराने दर्द और रोगों का जड़से इलाज हमारे याँ पंचिकर्म पंधती, वमन विरेचन, नस्यवस्ति, रक्त मोक्षन और शिरोधारा से रोगों का जड़से इलाज किया जाता है साथी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाना, शरीर से विशाप्त तत्वों को निकालना, अतिरिक्त चर्विक कम करना, वाही का तंत्रिक वो मनोवज्यानिक प्रणाली में संतुलन करना, आधी अनेक इलाज किया जाते हैं जैसे कि वमन, विरेचन, रत्मूप्षन, नस्य वगरा, शिरोधरा, जो लंबे समय से जो हमारे शरीर के अंदर जमा जो टॉप्सिंज वगरा हैं वो बाहर निकाले जाएंगे और जो हमारा शरीर है वो शुद्ध हो जाएगा तो डिजीज अपने आप जड़ से क्योर हो जर लुद्ध है कर दो जो चलीनर खब दो, कर दो दो दो, ग्राओे कर दो, जो ग्राओे कर दो, कर दो पयोओे जफेस से बज़ में गवाटे को वादे कि और देल ग्रा की बारी है टो, कर दो से अड़ी है